फरजी F.I.R. लिखा गया है और संगीन अपराद में हो तो अब उसमें नाम डाल दिया तो भाई उसके साथ जो अपराद हुआ है वो संगीन है उसमें आपकी गिराफ्तारी होगी है बीना आपको वारेंट दिखाए छोटे मोटे अपराद नॉन कोगनीजीबल में आप पु आप DSP office में ले जाए है वहाँ दस्तावेश दीजिए पूरूफ दीजिए कि हाँ सर यह जिस समय घटना हुई थी वह इस समय नहीं थे आप अगर नहीं involved है तो कोई ना कोई तो प्रूफ हो गई आपके पास कि उस समय हम यहां थे हैं माली है आप किसी दोस्त के पास थे त बहुत बड़े बड़े लोग का पिर यहां मंत्री उंत्री लोग का सोर्स चलता है SP के पास नॉर्मल आदमी का नहीं चल पाता तो यह आपकी बात को सुन सकते हैं और इन लोग के पास दोनों लोग के पास order होता है कि नो अरेस्टिंग का आदेश जारी कर सकते हैं अभी इ नहीं हमानत ले लीजय हमारे उपर भी कई जाना लोग में फर्जी एक्यार कर दिया को चींग बढ़ते रहते लो तो फुल्टा सिदा काम कर देता था फर्जी एक पायार होगया मने नहुप पुलिस आई गिरफ्तार करने के लिए पुलीस कर ये कांज को आदेगे निर पी है तुम गया कोट के पास जजज होता है कानून अंदा होता है ज़र अंदा नहीं होता है तो अंपर अंटिसेपेटरी बेल लेकिया जाएंगे ना अब पुलिस के सामने घूमते रहेंगे तो पुलिस गिराफ़तार नहीं कर सकती है पुलिस केवल साबूत करेगी, जजज को देदेगी, वहाब पन एंट्री सेपेट्री बेल आपके पास रहना चीए, लेकिन क्या होगा, कि आप एंट्री सेपेट्री बेल भी नहीं लिये हैं, आप पुलिस, ठी बात की बात नहीं सुने, आप कहीं घूम रहा हैं, आपको तक हम अपनी बेगुन आईगा सबूत आपके पास लाइंगे तो आपको जो है ना बेल आराम से मिल जाता है लेकिन इसके बावजूद ना आप बेल मिल जाना मतलब यह कहां का निया में कि आप निर्दोस है नमवत आपका अभी भी है बस बेल का मतलब किसे गिरफतार मत अब आपको साबित करना पड़ेगा कि नहीं ये फर्जी अफईयाद है तो इसके लिए दो रास्ते आप दोनों के बीच में कंपरमाइज कर लिए कि देख भाई हमको काई लिए फसा रहा है उल्टा सिधा हम नहीं थे कभी-कभी अज्यानता में भी लोग जब किसी को मार करका दिया लोग गूस